नमस्कार दोस्तों, स्वागत है स्टडी फॉर गवर्नमेंट जॉब में। मैं रवीन सर आज आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर यहाँ पर पढ़ाऊंगा। देख रहे होंगे स्लाइड में blood circulatory system by Raveen sir, study for government job, contact number this. तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। और स्लाइड में आप देखिएगा जो ह्यूमन Blood का जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसमें कुछ आर्गन्स काम में आते हैं। तो इसमें कुछ सर्कुलेटरी आर्गन्स होते हैं। तो जैसे आप यहाँ पर देख रहे होंगे, हार्ट और Blood वेसल्स, हार्ट पंपिंग करता है और जो Blood वेसल्स होते हैं उसमें Blood फ्लो करता है, ठीक है। तो Blood वेसल्स तीन होते हैं, कैपिलरीज होती हैं, केशिका जिसको कहते हैं, बहुत पतली पतली नसें, आर्टरीज यानी धमनी, और वेन्स मतलब शिराएं, ठीक है। तो ये जो आर्टरीज होती हैं ना, ये हमेशा प्योर Blood इसमें फ्लो करता है और वेन्स में इम्प्योर Blood फ्लो करता है। दूसरा इसमें एक अपवाद है, जितनी भी धमनियां होती हैं यानी आर्टरीज, उसमें प्योर Blood सर्कुलेट करता है, लेकिन एक पल्मोनरी आर्टरी होती है उसमें इम्प्योर Blood बहता है, ये आप याद रखिएगा। इसी प्रकार वेन्स जितनी होती है शिराएं, उसमें इम्प्योर Blood बहता है, लेकिन जो पल्मोनरी वेन होता है, फुफ्फुस शिरा जिसको कहते हैं, उसमें प्योर Blood फ्लो करता है। इतना बात आपको याद रखना है। एक चीज़ और याद करिए, आर्टरीज यानी धमनियां Blood को हार्ट से संपूर्ण बॉडी में ले जाती है और वेन्स संपूर्ण बॉडी का जो यूज्ड Blood होता है यानी डीऑक्सीजनेटेड Blood जिसको कहते हैं, जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है, वो खींच कर लाता है और हार्ट में ले जाता है। तो धमनियां ले जाती हैं और जो सिराएं यानी वेन्स होते हैं वो ले आती हैं Blood को। तो आगे देखते हैं अगली स्लाइड में, सर्कुलेटरी सिस्टम में यहाँ पर आप देखिएगा जो हमारा हार्ट होता है, तो ये यहाँ पर एक्चुअल में ये दिया हुआ है यहाँ पर Blood साइकिल, यानी Blood हमारे शरीर में कैसे घूमता है, ठीक है। तो ये देखिए, ये हार्ट यहाँ पर बनाया गया है, ये फोर चैम्बर्ड होता है ह्यूमन हार्ट। इसमें चार जो चैम्बर होते हैं ना, चार जो कक्ष होते हैं, उसमें एक होता है राइट एट्रियम यानी दायां अलिंद, और एक होता है राइट वेंट्रिकल, ये आप देख रहे होंगे, ये यहाँ पर लिखा हुआ राइट वेंट्रिकल और ये राइट एट्रियम, तो दायां अलिंद और दायां निलय। इसी प्रकार ये जो लेफ्ट वाला पार्ट होता है लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल, यानी बायां अलिंद और बायां निलय। तो अब आप यहाँ पर देखिएगा कि जो Blood है ना, ये जो राइट वाला पार्ट होता है इसमें इम्प्योर Blood होता है और जो लेफ्ट वाले चेम्बर होते हैं उसमें प्योर Blood होता है। तो हार्ट में राइट में कैसा Blood होता है, इम्प्योर, और लेफ्ट वाले पोर्शन में Blood कैसा होता है, प्योर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ये आप देखिएगा, ये लिखा है सुपीरियर वेना कावा और ये लिखा है इन्फीरियर वेना कावा। तो सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा के माध्यम से इम्प्योर Blood इंटर करता है राइट एट्रियम में, और राइट एट्रियम के बाद ये Blood पहुंचता है राइट वेंट्रिकल में। यहाँ बॉल्ब लगे होते हैं, इस जगह बॉल्ब लगे होते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर ये बॉल प्रेशर पड़ता है, बॉल खुलता है, बॉल्ब खुल जाता है और राइट एट्रियम में Blood इंटर कर जाता है। फिर राइट एट्रियम से Blood इंटर करने के बाद ये यहाँ पर घुसता है, ये जो आप देख रहे हैं ये इसमें यहाँ पर ये घुसता है। तो ये क्या है, पल्मोनरी आर्टरी, इसको कहते हैं फुफ्फुस धमनी। क्या लिखा हुआ है, फुफ्फुस धमनी। इसको फुफ्फुस धमनी क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका जो संबंध है ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये ये लंग्स है, ये क्या है, फेफड़ा, फेफड़े से ये कनेक्टेड होती है, इसलिए इसको फुफ्फुस धमनी कहते हैं। ओके, तो ये देखो यहाँ से आता है Blood, इम्प्योर Blood, और यहाँ घुसता है। तो ये आप देख रहे हैं ना, ये डीऑक्सीजनेटेड Blood होता है। कैसा होता है, यहाँ पर डीऑक्सीजनेटेड Blood होता है, यानी इम्प्योर होता है। तो इम्प्योर Blood इसमें इंटर करता है और इम्प्योर Blood यहाँ पर इंटर करके ऐसे ऐसे आता है और कहाँ जाता है, लंग्स में। कहाँ घुसता है, लंग्स में। और लंग्स में घुसकर यहाँ से ऑक्सीजन ले लेता है। तो इम्प्योर Blood का मतलब होता है डीऑक्सीजनेटेड Blood, जिसमें ऑक्सीजन नहीं है। अब ये लंग्स से क्या करता है, ऑक्सीजन ले लेता है, और अब यहाँ वाले Blood में हो जाती है ऑक्सीजन, लिखा है ऑक्सीजनेटेड Blood, और ये ऑक्सीजनेटेड Blood यानी हो गया ये प्योर Blood. ये प्योर Blood जिस नली के माध्यम से इसके हार्ट के लेफ्ट पार्ट में जाता है, उस नली को कहते हैं फुफ्फुस सिरा, लिखा हुआ है पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी वेन इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि ये किससे कनेक्टेड है, फेफड़े से, लंग से कनेक्टेड है। तो आप यहाँ पर ध्यान से देखो कि इतना वाला पोर्शन कहलाता है ये फुफ्फुस धमनी, और इधर वाला जो पोर्शन है लंग्स के इधर वाला पोर्शन ये कहलाता है फुफ्फुस सिरा। तो फुफ्फुस सिरा में ऑक्सीजन आ जाती है और जो फुफ्फुस धमनी होती है इसमें ऑक्सीजन नहीं होती है, यानी यहाँ होता है डीऑक्सीजनेटेड Blood और यहाँ होता है ऑक्सीजनेटेड Blood. तो डीऑक्सीजनेटेड Blood को कहते हैं इम्प्योर Blood और ऑक्सीजनेटेड Blood को कहते हैं प्योर Blood. तो ये प्योर Blood इसमें आ गया पल्मोनरी वेन में, और इसके माध्यम से ये घुसेगा कहाँ, लेफ्ट एट्रियम में। फिर इससे दबाव पड़ेगा, ये चैम्बर खुल जाएगा, बॉल्ब खुल जाएंगे और ये चला जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल में जाने के बाद ये Blood कहाँ जाएगा, ये एरोटा में। कहाँ जाएगा? एरोटा में, जहाँ पर एरो लगाया, इसको कहते हैं महाधमनी। क्या बोला जाता है? महाधमनी लिखा हुआ है। ये लॉन्गेस्ट आर्टरी ऑफ बॉडी, ये हमारी बॉडी की सबसे लंबी आर्टरी होती है। और ये एरोटा जो होता है, जिसको हम महाधमनी कहते हैं, ये पूरे शरीर में Blood को पहुंचा देती है। फिर हमारे शरीर में बहुत सारी कैपिलरीज होती हैं, उनके माध्यम से पूरे शरीर में Blood चला जाता है। और हमारे शरीर में Blood क्या करता है? ऑक्सीजन ले जाता है, ऑक्सीजन को पकड़ के ले जाता है। इसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है ना, तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन खींच के ले जाता है और फिर पूरे शरीर में पहुंचा देता है। तो फिर Blood वो यूज्ड हो जाता है और यूज Blood फिर से, फिर से क्या होता है, ये इन्फीरियर वेना कावा और सुपीरियर वेना कावा के माध्यम से ये राइट वाले पार्ट में आ जाता है। फिर ये यहाँ से आता है, फिर ये ऐसे घूमते घूमते है ना, ये इन, फिर जाता है पूरे शरीर में। तो इस तरीके से एक साइकिल होती है। तो सबसे पहले Blood कहाँ पर पहुंचता है? ये पल्मोनरी आर्टरी में, है ना, पल्मोनरी आर्टरी में Blood पहुंचता है। ओके, वन मिनट, हाँ ये, और फिर लंग्स में जाता है, वहां से ऑक्सीजन लेता है, फिर कहाँ जाता है? पल्मोनरी वेन में, फिर जाता है लेफ्ट एट्रियम में, फिर राइट एट्रियम में, फिर महाधमनी के माध्यम से पूरे शरीर में, और पूरा शरीर यूज करके उसको कहाँ भेजता है? इंफीरियर वेना कावा और सुपीरियर वेना कावा। फिर उसके माध्यम से राइट एट्रियम में घुसता है, लेफ्ट एट्रियम में घुसता है, और सॉरी राइट एट्रियम में घुसता है, फिर राइट वेंट्रिकल में घुसता है, और फिर इस फुफ्फुस धमनी के माध्यम से फिर चला जाता है। ऐसे Blood घूमता रहता है। तो हमारा जो हार्ट होता है ना, ये जानते हो किसका एग्जाम्पल होता है? ये डबल सर्कुलेटरी सिस्टम का एग्जाम्पल होता है। कैसा होता है? Double circulatory, double circulatory system का ये एग्जाम्पल होता है ह्यूमन हार्ट, क्योंकि एक तरफ से एक बार इधर सर्कुलेट होता है और फिर ये घूमते हुए फिर इधर आता है, तो इधर से सर्कुलेट होता है, तो दो बार सर्कुलेशन होता है। तो human heart is example of double circulatory system. आपको क्लियर हो गया होगा। अब इन चीज़ों को थोड़ा सा यहाँ पर देखते हैं। हार्ट के बारे में दो पॉइंट लिखे हुए हैं। It is a pumping organ of blood. ये Blood को पंप करता है, पंपिंग करने वाला आर्गन होता है, और ये मस्कुलर आर्गन होता है, ये मसल से बना होता है, ठीक है। ये कौन सी मसल से बना होता है? कार्डियाक मसल से बना होता है। मसल कई प्रकार की होती है, जिसमें से जो हार्ट होता है वो कार्डियाक मसल से बना होता है। तो ये मस्कुलर आर्गन होता है। इसमें कितने चेम्बर होते हैं? फोर चेम्बर। क्यों होते हैं? क्योंकि जिसमें डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड Blood आपस में मिक्स ना हो। अभी आपने देखा होगा, ये वाला देखो फिर से, ये चार चेम्बर बने हुए हैं ना, तो एक चेम्बर ये अलग इधर डीऑक्सीजनेटेड Blood बहता है और इधर वाला कौन सा बहता है, लेफ्ट वाले पार्ट में ऑक्सीजनेटेड, ये मिलते नहीं हैं, इसीलिए चार चेम्बर यहाँ पर नेचर ने बनाए हुए हैं। अब आगे देखते हैं, अब आप देखो ये बात वही लिखी है जो यहाँ पर बताया, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, यानी दायां अलिंद और दायां निलय में कैसा Blood बहता है, डीऑक्सीजनेटेड Blood फ्लो करता है। यानी ये Blood कैसा होता है, प्योर Blood होता है, प्योर Blood होता है, ठीक है, सॉरी इम्प्योर है ना, कैसा होता है, इम्प्योर, क्योंकि डीऑक्सीजनेटेड है ना। और जो लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, यानी बायां अलिंद और बायां निलय, वहां पर ऑक्सीजनेटेड Blood बहता है, यानी वो होता है प्योर, जिसमें ऑक्सीजन होती है वो होता है प्योर, है ना। अब, अब ये जो हमारा हार्ट होता है इसमें कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्स होता है। तो हार्ट जब सिकुड़ता है तो उसको कहते हैं इम्प्टिंग ऑफ हार्ट, यानी जब हार्ट पिचकता है अपनी भाषा में कहें तो उसमें जो भरा हुआ Blood होता है वो, वो हार्ट से बाहर चला जाता है। कहाँ चला जाता है, नलिकाओं के माध्यम से बाहर हो जाता है। तो इसको कहते हैं हमारा हार्ट अब खाली हो गया, इम्प्टिंग ऑफ हार्ट। और जब रिलैक्स होता है तो उसमें Blood भर जाता है, तो उसको कहते हैं फिलिंग ऑफ हार्ट। तो emptying of heart and filling of heart, यानी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्स, कॉन्ट्रैक्ट्स और रिलैक्स, ये दोनों एक साथ होता है, बोथ आर साइमल्टेनियसली प्रोसेस, दोनों एक साथ होती हैं, ये आप याद रखिएगा। अगला देखते हैं, तो ये तो यहाँ पर हमने देखा सर्कुलेटरी सिस्टम है ना। तो हार्ट हमारा क्या करता है, सिर्फ पंपिंग करता है Blood की, ये हमारा पंपिंग आर्गन होता है। तो दोस्तों सर्कुलेटरी सिस्टम में इतना ही था, छोटा सा टॉपिक था लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग था कि हार्ट कैसे हमारे Blood को पूरे बॉडी में सर्कुलेट कराता है। तो heart is a example of double circulatory system, ठीक है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको लेक्चर, आप इसे देखिए और अपने ज्ञान में वृद्धि कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक करिए, कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि कमेंट करने से हमें पता चलता है कि आप लोगों को लेक्चर कैसा लगा और कोई अगर इसमें और किसी टॉपिक को और कितना इजी ढंग से समझाया जा सकता है, ये हमें यहाँ पर प्रेरणा मिलेगी। तो अगर आपको हमारा पढ़ाने का ढंग अच्छा लगता है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। हम कोशिश करते हैं कि किसी भी जटिल टॉपिक को बहुत सरल बना दिया जाए और आप लोगों तक वो सरल भाषा में पहुंचा दिया जाए। तो फिर भी अगर कोई आपकी क्वेरी हो तो आप इस दिए गए नंबर पे मुझसे संपर्क कर सकते हो और पूछ सकते हो। और हमारे पेड कोर्सेज चलते रहते हैं, अगर पेड कोर्स से आपको जुड़ना है तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो ओके, हम लोग मिलते हैं फिर एक नए बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत आप लोगों को धन्यवाद।